प्रदेश भर में कोरोना का कहर लगातार बढ़ते जा रहा है, लेकिन इस पूरे दौरान यानी कि जब से lockdown शुरू हुआ है तब से एक विभाग ऐसा है जो अपने काम को निरंतर करते आ रहा है। मैं बात कर रहा हूँ रेलवे की और मैं इस समय मौजूद हूँ पूर्वोत्तर रेलवे के कोविड कंट्रोल रूम में। आप देखिए कि जिस तरीके से इस बार lockdown हुआ और इंडियन रेलवे के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि पैसेंजर ट्रेनों को बाधित किया गया है, लेकिन जो मालगाड़ी हैं, जो गुड्स ट्रेनें हैं, वो लगातार कार्यरत हैं। और ये देखिए यहाँ पर जिस तरीके से कंट्रोल रूम बनाया गया है, जो ये Lucknow Division है ये पंद्रह डिस्ट्रिक्ट को है कवर करता है और ये लोग जो है लगातार इन लोगों ये लोग पूरे गतिविधियों पर नज़र रखते हैं, इनसे बात करते हैं और जानते हैं भाई साहब किस तरह की परेशानियां हैं जो सामने आती हैं इस दौरान।
परेशानियां तो ऐसी कोई विशेष नहीं है, बस ये है कि जो भी परेशानियां हैं वो तो यात्रियों को हैं, मालगाड़ियाँ वगैरह चल रही हैं और हम लोग पूरी नज़र रख रहे हैं। और अगर हमको
और लोगों की किस किस तरह की समस्याओं को आप लोग यहाँ पर सुनते हैं?
जी वन थ्री एट हेल्पलाइन हमारी चालू है, जिसके ऊपर लोग अपनी समस्याएँ पूछते हैं कि ट्रेन वगैरह कब चलेंगी या रिफ़ंड से जो भी lockdown के थ्रू रिफ़ंड नहीं हो पाए हैं उसके बारे में भी लोग पूछते हैं, तो उनको पूरी तरह जानकारी दी जाती है, उनको संतुष्ट किया जाता है।
तो ये कंट्रोल रूम बनाया गया है जो लोगों की आमजन की जो समस्याएं हैं उसको सुनने के लिए। इसके साथ ही साथ जिस तरीके से गुड्स का सप्लाई की बात की जाए उस दौरान जो काम होता है वो भी पूरा यहीं पर से किया जाता है। और ये जो रूम बनाया गया है जहां पर गाड़ियों की गतिविधियों को पूरी तरीके से निगरानी की जाती है और होने वाली हर एक गतिविधियों की यहाँ से नज़र रखी जाती है। सर जी किस तरीके से सर इस पर आप नज़र रखते हैं और क्या कुछ समस्याएं हैं जो इसके इस दौरान सामने आती हैं?
ये इस कंट्रोल से जितनी भी ट्रेनें चल रही हैं गुड्स की या मेल एक्सप्रेस की, गोरखपुर कैंट से गोंडा के बीच कंट्रोल होती है। तो कोई भी मूवमेंट में जो परेशानी आ रही है, इंजन में अगर कोई खराब खराबी आ रही है या ट्रेन को रोकना है या कब ट्रेन को चलाना है या कब ट्रेन को किस रूट में ले जाना है, सारा काम जो है यहीं से हम कंट्रोल करते हैं। ये कंट्रोल
तो 24 घंटे में सर कितनी बार शिफ्ट चेंज होती है और किस तरीके से ये लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं?
चौबीस घंटे में चार बार शिफ्ट हो, चेंज होती है, क्योंकि इनका काम बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिव होता है, इनको बिल्कुल ब्रेक नहीं मिलता। अभी भी देखिए ब्रेक नहीं ले रहे हैं, पूरे टाइम काम कर रहे होते हैं, कभी भी ब्रेक नहीं लेते हैं। तो इसलिए और सोशल डिस्टेंसिंग हम मेंटेन करते हैं। जो आता है उनको हैंड सैनिटाइज़र है उनके पास और मास्क है।
सर इस इस दौरान मतलब बहुत सी ऐसे ऐसी परेशानियां भी सामने आती होंगी, ऐसी शिकायतें सामने आती होंगी जो पहले कभी नहीं हुई हैं, क्योंकि ये जो दौरान है मतलब ये जो समय चल रहा है ये कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल टाइम है।
और
तो सर किस तरीके से आप लोग मेंटली प्रिपेयर रहते हैं और किस तरीके से लोगों को यहाँ पे प्रिपेयर करते हैं?
सबसे बड़ी बात है कि हमारा जो रेलवे का स्टाफ है जो सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग है। देखा जाए इंडिया में जितने भी आप देखेंगे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, रेलवे का स्टाफ सबसे ज़्यादा हार्ड वर्किंग रहा है। आने जाने तक में इतनी परेशानी हुई है लोगों को, जब lockdown हुआ था, जब शुरू हुआ था, जब लोगों को पता नहीं था तब आने जाने में, लेकिन हमारे स्टाफ ने कभी भी ये जो सीट्स हैं कभी भी खाली नहीं रही। कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हमको सुनने में मिल रहा है कि कंट्रोलर का मैं आया नहीं है, खाली नहीं, सब मुश्किल से घर से आते थे, बट घर से आके यहाँ पूरा काम किया उन्होंने, अपने ड्यूटी निभाई, अपने पोस्ट को कभी खाली नहीं होने दिया। तो
सर, और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर हैं जो मतलब आपका, आपकी जो डिवीज़न है वो पंद्रह डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल करती है, तो कौन कौन सी ऐसी समस्याएँ हैं और किस तरीके से हर एक कंट्रोल रूम का काम है, आप थोड़ा उसको विस्तृत तरीके से
देखिए, पंद्रह डिस्ट्रिक्ट जो यूपी की है, हम कंट्रोल, हमारे यहाँ गाड़ियाँ आती हैं, पंद्रह डिस्ट्रिक्ट जो है डिवीज़न के अंदर आते हैं, उसमें करीब एक लाख टन हमारे यहाँ जो फूड ग्रेन की अनलोडिंग हुई है, जिसमें हम गेहूँ ले लें, चावल ले लें, और फर्टिलाइज़र जो हमारे फार्मर भाई भाई उन लोगों को ज़रूरत पड़ती है, करीब डेढ़ लाख टन फर्टिलाइज़र की हमारे यहाँ लोडिंग हुई है। सारा जो काम होता है गुड्स का कंट्रोल हमारे यहाँ बना हुआ है, उसके थ्रू होता है, गाड़ी कैसे आ रही है, कब आ रही है, कहाँ कब पहुँच रही है, कैसे अनलोड हो रही है, वो गुड्स के कंट्रोल से होता है। और अभी हमारे यहाँ नया जो चालू हुआ है वो अन्नपूर्णा रेक चालू हुआ है। अन्नपूर्णा रेक जो है लॉन्ग हॉल होते हैं, दो ट्रेनों को जोड़ दिया जाता है और उससे ट्रेन को एक साथ चलाया जाता है, उससे हमारी कैपेसिटी बढ़ती है। तो वो हमारे यहाँ रोज़ तीन या चार चलती हैं लॉन्ग हॉल, जो अम्बाला से आती है, नॉर्थ ईस्ट की जो हमारे स्टेट्स हैं वहाँ तक जाती हैं।
तो ये
तो और उससे हमारे जो फूड ग्रेन्स जो है, राइस है, वीट है, वो जाता है।
सर ये जो कंट्रोल रूम बनाया गया है ये क्या गुड्स कंट्रोल रूम है?
ये हमारा कोचिंग कंट्रोल रूम है। देखिए अभी पार्सल की भी ट्रेनें चल रही हैं। इंडियन रेलवेज जो है इस वक्त पे टाइम टेबल पार्सल ट्रेन चला रहा है, जो कि इतनी स्पीड बढ़ गई है हमारी कि बॉम्बे से आप दिल्ली से अगर चलती हैं लखनऊ में तो एक डेढ़ दिन में आ जा रही है ट्रेन, इतनी फास्ट हमारे पार्सल का हो गया। तो ये कंट्रोल जो है अभी पार्सल में पूरी तरह लगा रहता है, पार्सल को बिल्कुल एक मिनट भी लेट हम नहीं चाह रहे हैं कि हो, बिल्कुल जो मेल एक्सप्रेस की पंचुअलिटी से पार्सल ट्रेन सभी चल रही हैं। तो ये कंट्रोल हमारा कोचिंग का कंट्रोल है।
इस डिवीजन में सर कितने कंट्रोल रूम बनाए गए हैं और किस तरीके से सर जो पंद्रह डिस्ट्रिक्ट है वो हर एक गतिविधियों पे किस तरीके से नजर रखते
पंद्रह डिस्ट्रिक्ट जो है हमारे स्टेशन के द्वारा रिप्रेजेंट होती हैं, तो हर स्टेशन में जो भी परेशानी होती है वो इस कंट्रोल में आके वो सूचित करता है स्टेशन मास्टर या वहाँ का, और यहाँ से हम पूरा गाइड करके उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जो अगर मेल एक्सप्रेस या पैसेंजर की बात हो तो यहाँ होता है, गुड्स की बात हो तो उस बगल में जो गुड्स कंट्रोल है वहाँ से होता है। इसके साथ साथ हमारे बोर्ड कंट्रोल है, बोर्ड पे भी जो है 24 घंटे जो स्टेशन कनेक्टेड रहते हैं अपने माइक्स के द्वारा, और कोई परेशानी हो तो उसमें बताते हैं।
तो इन्होंने बताया कि जिस तरीके से इस lockdown के पीरियड के दौरान काफ़ी कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ा, लेकिन जो इंडियन रेलवे है, जो पूर्वोत्तर रेलवे है, वो निरंतर अपने कार्य को करती रही, चाहे गुड्स और सप्लाई की बात की जाए, गुड्स की सप्लाई की या फिर मेडिकल की, तो हर एक काम में जो पूर्वोत्तर रेलवे है वो लगातार कार्यरत रही है। और उसी का नतीजा है कि आज चाहे कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो, वहाँ पर जो फूड की सप्लाई है वो निरंतर हो रही है बिना किसी बाधा के। कैमरा पर्सन ज्ञान के साथ विकास श्रीवास्तव, APN news, Lucknow.